हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए लेकर आ गई बहुत ही अच्छी टिप्स जो आपको बहुत पसंद आएगी फ्रेंड्स। तो हमारी वीडियो को लास्ट तक देखिए और हमें कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। और हमारे चैनल पे नए आए हैं फ्रेंड्स तो हमें सब्सक्राइब ज़रूर करिए और बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छी टिप्स है, आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा क्योंकि मैं इसे आजमाया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैं बेकार पड़ी हुई एक्सपायरी दवाइयाँ तो सबके घरों में होती है फ्रेंड्स, तो इसे ले लेंगे और आप चाहें तो इसे मिक्सी जार में भी डाल करके पीस सकती हैं, बारीक इसका पाउडर बनाना है। या फिर ये खलबट्टा होता है ना आदि कूटने वाला, उसमें भी आप इसका बारीक पाउडर बना सकती हैं। तो फ्रेंड्स अक्सर सभी के घरों में बेकार पड़ी हुई दवाइयाँ ज़्यादा रहती हैं, तो हम इसे फेंकें क्यों, इसको बहुत काम के टिप्स में लाएं। बहुत ही gharelutips ये जो हमारे hajaron rupaye बचाएंगे फ्रेंड्स। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिए। और इसी तरह का हमें एकदम फाइन पाउडर तैयार कर लेना है। और एक लेंगे बाउल, कांच का बाउल लिया है मैंने, आप कोई सा भी ऐसा बाउल ले सकती हैं या कोई डिब्बी भी ढक्कन वाला ले सकती हैं। और इसमें कोई भी तेल आपके पास हो, नारियल या जैस्मिन का या आलमंड ऑयल कोई भी हो, इसमें थोड़ा सा डाल लेंगे और इसका पेस्ट जैसे हम जैसे ट्यूब होता है ना दवाइयों का, उसी तरह से हम इसे फेंट करके तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स इतने महंगे ट्यूब्स पे हम पैसा क्यों खर्चा करने जाएं, ये एक बार आप बना करके देखिए, कभी भी आपको चोट लग जाती है या घाव रहता है तो जल्दी से अच्छा नहीं होता है, या फिर हाथ का या पैर का नाखून होता है जो कोने में धंसने लगता है और पक जाता है और बहुत पेन होता है फ्रेंड्स, तो उसमें भी आप रात में लगा करके सो जाइए या किसी भी घाव पे आप इसे लगा सकती हैं। इस टेबलेट की तरह कैप्सूल भी होता है, आप उसे भी ले सकती हैं और इस तरह से ले करके लगा लीजिए। और देखिए फ्रेंड्स दो दिन में आपको रिजल्ट सामने आएगा, एकदम घाव सूख करके अच्छा हो जाएगा फ्रेंड्स। ये आजमाया हुआ नुस्खा है, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करते हैं फिर दूसरी ट्रिक्स। तो फ्रेंड्स इसके लिए मैं दूसरी टिप्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। अभी मेरे पास बहुत सारी दवाइयाँ पड़ी हुई हैं, तो इस तरह से मैं ले रही हूँ एक टेबलेट और इसको भी हम इसी तरह से इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। आप इसको मिक्सी जार में भी पीस सकती हैं या उस तरह से खलबट्टे या किसी चीज़ से इसका बारीक पाउडर बना लीजिए।
तो फ्रेंड्स, ये वीडियो मेरी आपको अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स, और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो देखिए, मैंने इस तरह से एक टेबलेट का पाउडर बना लिया है और यहाँ पे पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। तो हमारा पानी गर्म हो गया है, अब इसे हम गर्म पानी में डाल देंगे। गर्म पानी में डाल करके इसका घोल हम तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, नाली होती है या सिंक होता है बेसिन, उसमें कीड़े वगैरह लग जाते हैं या बदबू आने लगती है या फिर काकरोच हो जाते हैं, तो इसे आप क्या करिएगा कि इसे घोल करके गर्म पानी में और बेसिन में डाल दीजिएगा। उसमें से स्मेल भी नहीं आएगी और काकरोच और मच्छर कीड़े जो भी रहेंगे सब मर जाएंगे। और इसे हम रात के टाइम करेंगे। रात के टाइम इसे डालने के बाद हम पानी नहीं चलाएंगे और रात भर के लिए छोड़ देंगे। फ्रेंड्स, ये भी ट्रिक्स बहुत अच्छी है, आप ज़रूर आजमाइएगा। तो चलिए तीसरी टिप्स शुरू करते हैं फ्रेंड्स। तो उसके लिए भी मैं दवाइयों का ही प्रयोग करूँगी। जब ये वीडियो आप देखेंगे फ्रेंड्स तो बहुत अच्छी लगेगी आपको और बहुत यूजफुल है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि हमारे घरों में तो अक्सर दवाइयाँ बेकार पड़ी रहती हैं और हम उसे फेंक देते हैं। तो हम आज के बाद इसे फेंकेंगे नहीं फ्रेंड्स और इसे घर के कामों में यूज करेंगे जो हमारे hajaron rupaye बचा सकती हैं। तो इसके लिए भी मैंने दो टेबलेट लिया है और इसका भी फाइन पाउडर तैयार कर लूँगी फ्रेंड्स। तो देखिए, इसी तरह से बहुत अच्छी तरह से इसका पाउडर बन जाता है और इसको भी मैं पानी में घोल लूँगी। इसे भी मैंने, इसको गर्म पानी में नहीं डालना है, इसको ठंडा पानी, नॉर्मल पानी में मैंने डाला है और इसको भी घोल लूँगी। घोलने के बाद हम इसमें क्या करेंगे फ्रेंड्स कि रोज़ वाटर, रोज़ वाटर तो सबके घरों में होता है या कोई भी खुशबू वाला चीज़ हो उसमें आप मिला सकती हैं, क्योंकि दवाइयों का स्मेल सबको बर्दाश्त नहीं होता है, अच्छा नहीं लगता है उसका स्मेल। तो खुशबू के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ रोज़ वाटर, जिससे कि भीनी भीनी खुशबू आएगी। और डालने के बाद आपके पास कोई स्प्रे बॉटल है इस तरह की तो उसे ले लीजिए, सबके घरों में होता है इस तरह का स्प्रे बॉटल, तो उसमें ले लेंगे और उसमें इस पानी को हम डाल देंगे। और गर्मी के दिनों में हम अक्सर देखते हैं फ्रेंड्स कि मक्खियाँ चारों तरफ रहती हैं, मच्छर मक्खी और काकरोच सिलेंडर के पास या कहीं भी दराज वगैरह में, किचन में काकरोच भी हो जाते हैं और मक्खियाँ आ जाती हैं। तो इस तरह से हम स्प्रे बॉटल में इसको भरेंगे और हर जगह इसको स्प्रे कर देंगे फ्रेंड्स, तो सारे मक्खी मच्छर भग जाएंगे और काकरोच भी नहीं आएंगे, वो भी भग जाएंगे। तो हम इस तरह से इसका स्प्रे करेंगे। देखिए तो है ना बहुत कमाल की टिप्स फ्रेंड्स, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिए फ्रेंड्स और हमें कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसी लगी फ्रेंड्स। तो और मेरे बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा ताकि नई नई वीडियो आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय बाय।